नगरी निकार्चुना में भाष्वा ने सभी 18 नगर निगम जिला मुख्याले सायद प्रमुक नगर पाली का परिशदो और नगर पंचैद में भगवा पर्चम फेराने में पूरी ताकत लगाई है 13 माई को निकार्चुना के परिणा में ही सामने आएगा कि भाष्वा सरकार और संग्धन के प्रियास कितने सपल रहे बहराल भाष्वा ने सभी नगर निगमो अधिकांश नगर पाली का परिशद और नगर पंचैदों में भगवा पर्चम फेराने का दावा किया है भाष्वा ने निकार्चुनाव को लोगसवा चुनाव का पूरो अभ्यास मानते हुए चुनावी तैयारिया शुरू की थी करीब 6 महने पहले से बू से लेकर प्रदेश तक चुनावी तैयारियों को अंजार दिया गया निकाय चुना में महापूर नगरपालिका अध्यक्ष, नगरपंचयत अध्यक्ष, पार्षद और सभासत प्रत्याशी चेयन से लेकर चुना प्रचार में भी पार्टी इस्तर पर कोई कसर नहीं छोड़ी सपा बस्पा सरकार में मंत्री रहे निताओ को भाश्वा में शामिल कराया इतना ही नहीं शाजापूर नगरणिगम में महापूर पत के लिए कोई योग्य उम्मीदवार नहीं मिलने पर सपा के उम्मीदवार अजनाव वर्मा को भाष्वा में शामिल करा कर उन्हें ही प्रत्याशी घूशित कर दिया मुख्य मंत्री ने नगर निकाय चुनाव में 75 में से 43 जिलों में भाष्वा पत्याशों के समर्थन में चुनावी सबाएं, सम्मेलन और रैलियों को संबोधित किया 24 अपरेल को पहली चुनावी रैली सहारनपूर में की थी वही निकाय चुनाव की अंतीम चुनावी सभा नो मई को चित्रखूर्ट में हुई, मुख्या मंत्री ने पहले चरण के 37 जिलों में से 22 जिलों में 28 चुनावी रेलिया, जन सभा और सम्मेलनों को संबोधित किया था मोरे ने अंतिम चुनावी सबा आयोध्या में संबोधित की मोरे ने चुनाव के दोरान 32 से अधिक जिलो में 58 सबाओ, रैलियो, समेरनों और बैटकों को संबोधित की मोरे ने खास और वर पिछड़े वोर्ट बैंक वाले इलाकों में भाषपा का मोर्चा समभला उप मुख्यमंत्री व्रजिश पाठक ने 24 अप्रेल को गाज़बाद में भाषपा की महापोर प्रतियाशी सुनिता दयाल की नामंकन सभा से चुनावे अभियान को आगाज किया था पाठक ने 9 मई को निकाज चुनाव की अंतिन सभा फरूखा बाद में की पाठक ने 30 सदिक जिलों में 45 सदिक रैली सभा सम्मेलन और बैट के की पाटक ने निकाय चुना में लखनों में कॉंग्रेस के दोनों महानगर अध्यक्षों को भाशपा में शामिल कराने के साथ प्रदेश में सपा बसपा और कॉंग्रेस में सेंद लगा कर उनके नेताओ को भगवा पठका धारन कराने में भी एहम भूमिका निभाई प्रदेश अद्यक्ष बुपेंद्र सिंग चौधरी ने छबे जिलों में 45 चुनावी कारेक्रमों के जरिए चुनावी अभियान को आगे बढ़ाया नामंद्री संग्ठन धरंपान ने सभी 18 मंदर इसकर पर चुनावी अभियान की समिक्षा की भाश्वा के प्रदेश अद्यक्ष बुपेंद्र सिंग चौधरी का दावा है कि पार्टी योगी मोधी सरकार की उपलब्दियों को लेकर जनता के बीच गई है जनता ने सुशासन, विकास और बहतर कानून व्यवस्ता की सराहना करते हुए भाश्वा की चुनावी एजेंडे पर सहमती देकर पहले और दूसरे चलन में प्रेक्चंड बहुमत दिया है उनका दावा है कि निकाच चुना में सपा बसपा और कॉंग्रेस का सफाया होगा और भाश्वा को बड़ी चीत मिलेगी